ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। और क्या है आज की खबर, आप देखना शुरू कर चुके हैं News18 आपके पुनीत के साथ। तो खबर जो आ रही है वो चौंकाने वाली है। चौंकाने वाली इसलिए क्योंकि Israel में जो हालात हैं उस पर lebanon में मौजूद hezbollah की तरफ से जो रॉकेट दागे जा रहे हैं उनकी सप्लाई का सिरा रूस से जाकर मिल रहा है। जी हां, रूस से जो खुद युद्ध में उलझा हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ जो बातें सामने आई हैं वो ये बता रही हैं कि इनडायरेक्ट तरीके से hezbollah तक हथियार कैसे और किस देश से आ रहे हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि Israel ने lebanon में hezbollah के ठिकानों पर लड़ाकू विमानों से निशाना बनाया। वहीं एक दिन पहले ही hezbollah ने यह दावा किया कि उसने Israel पर 300 से ज्यादा रॉकेट दागने का काम किया। Lebanon के विद्रोही संगठन hezbollah ने हमले के बाद कहा कि उसने बेरूत में अपने कमांडर की हत्या का बदला लेने के लिए Israel पर ड्रोन और मिसाइली हमला किया था और उसके ड्रोन और रॉकेट्स ने Israeli defence system Iron Dome को भी निशाना बनाया। लेकिन दूसरी तरफ इजरायली डिफेंस फोर्सेज यानी कि IDF ने एक बयान जारी किया और कहा कि hezbollah की तरफ से करीबन 150 रॉकेट और ड्रोन दागे गए और ज्यादातर को हवा में ही मार गिराया गया। hezbollah के हमलों के बाद Israel में इमरजेंसी लगी हुई है। ज्यादा इलाकों में सायरन की आवाजें सुनाई दे रही हैं और सबसे बड़ी बात तो यह है कि hezbollah ने Israel पर हमले में कत्यूशा रॉकेट का भी इस्तेमाल किया है। इस रॉकेट के बारे में जो जानकारी सामने आई है वो ये है कि ये रॉकेट सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय से ही इस्तेमाल होते रहे हैं और बहुत खतरनाक भी ये रॉकेट माने जाते हैं। अब ऐसे में सवाल यह है कि आखिर hezbollah के पास कत्यूशा जैसे हथियार पहुंच कैसे रहे हैं, उसके पास और कौन कौन से हथियार हैं और कौन इसके लिए hezbollah को फंडिंग करने का काम कर रहा है। तो पहले hezbollah की ताकत को हम समझ लेते हैं कि उसकी ताकत क्या है। दरअसल hezbollah दुनिया का एक ऐसा गैर सरकारी संगठन है जिसके पास सबसे ज्यादा सैन्य ताकत है। संगठन का दावा है कि उसके पास 1 लाख से ज्यादा लड़ाके मौजूद हैं, लेकिन डिफेंस वॉच समेत दूसरे डिफेंस थिंक टैंक ये मानते हैं कि hezbollah के लड़ाकों की संख्या 20,000 से 50,000 के बीच हो सकती है, लेकिन वो कुछ बढ़ा चढ़ाकर इसे दिखाने की कोशिश करता है। hezbollah के ज्यादातर लड़ाके syria जैसी जगहों पर लड़ाई लड़ चुके हैं और उनके पास एक्सपीरियंस है, अनुभव है। लेकिन hezbollah के पास हथियार कौन कौन से हैं? तो डिफेंस थिंक टैंक ये दावा करते हैं कि hezbollah के पास 1,20,000 से 2 लाख के बीच रॉकेट और मिसाइलें हैं और इनमें ज्यादातर छोटी मिसाइलें हैं। इसके अलावा सतह से सतह पर मार करने वाले रॉकेट भी हैं। कुछ एक्सपर्ट ये भी दावा करते हैं कि hezbollah के पास गाइडेड मिसाइलें भी हैं जो israel के काफी अंदर तक हमला करने की ताकत से लैस हैं। उसके पास anti tank, anti aircraft, anti ship missile और ड्रोन का जखीरा भी है, ये भी कहा जाता है। कुल मिलाकर hezbollah के पास इतने हथियार हैं जितने मिडिल ईस्ट और दुनिया के कई छोटे देशों के पास भी नहीं है। अब आते हैं रूस के कनेक्शन पर। तो रॉयटर्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी खुफिया एजेंसी भी ये मानती है कि हाल के दिनों में hezbollah ने तमाम हथियार जुटाने का काम किया है और पहले के मुकाबले कई गुना वो ताकतवर हो चुका है। hezbollah के पास रूस से मिली पावरफुल एंटी शिप मिसाइल भी है। इस मिसाइल का नाम yakhont है जो कि जहाज को निशाना बना सकती है। इसकी रेंज 300 किलोमीटर तक होती है और इन्हीं मिसाइलों के दम पर hezbollah अमेरिका से लेकर तमाम पश्चिमी देशों को आंखें दिखाने का काम करता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक hezbollah के पास yakhont missile syria के जरिए आई है। बताया यह जा रहा है कि करीब एक दशक पहले जब syria में गृह युद्ध चल रहा था तब hezbollah ने वहां के राष्ट्रपति बशर अल असद का साथ दिया था और फिर खुफिया एजेंसियां भी ये मानती हैं कि इसी दौरान असद के जरिए hezbollah के पास ये मिसाइलें पहुंच गई। हालांकि hezbollah ने कभी खुलकर ये कहा नहीं कि उसके पास यखोंट जैसी मिसाइल भी है, लेकिन ये तो लगातार hezbollah के होते हमलों से साफ हो ही रहा है कि उसके पास हथियारों का कितना बड़ा जखीरा मौजूद है और वो लगातार हमले भी कर रहा है। लेकिन हथियार आते कैसे हैं? क्योंकि हथियार के लिए तो पैसे की जरूरत होती है, फंडिंग की जरूरत होती है, और इस संगठन को फंडिंग कहां और कैसे हो रही है, यह अहम सवाल है। बात यह है कि दुनिया के तमाम देशों ने hezbollah को आतंकी संगठन घोषित कर रखा है, अमेरिका समेत बैन लगाया है। 1997 में अमेरिका ने इस पर बैन लगाया था और इसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार दिया था। इसके बाद Israel, Germany, Saudi Arab, Arab League और तमाम पश्चिमी देशों ने इस पर बैन लगा दिया। लेकिन फिर भी hezbollah लगातार ताकतवर होता गया। कैसे? दरअसल hezbollah की फंडिंग का मेन सोर्स जो है वो ईरान है, जो इसे पैसा देने का, हथियार मुहैया कराने का काम करता है। डिफेंस एक्सपर्ट ये कहते हैं कि तमाम शिया और बहुल मुस्लिम देश जो हैं, संगठन हैं, वो भी चोरी चुपके hezbollah को फंडिंग करते हैं और उसे हथियार उपलब्ध कराते हैं। तो एक तरफ israel से hamas की जंग चल रही है, दूसरी तरफ lebanon में बैठा hezbollah लगातार israel पर रॉकेट दाग रहा है। बताया गया कि बीते साल 8 अक्टूबर को जब hamas का israel पर हमला हुआ, उसके बाद ही hezbollah ने hamas का सपोर्ट करते हुए इजरायली ठिकानों पर गोलियां दागनी शुरू कर दी और तब से इसने उत्तरी israel और गोलान हाइट्स पर इजरायली ठिकानों को निशाना बनाया और 8000 से ज्यादा रॉकेट वो लॉन्च कर चुका है। बख्तरबंद वाहनों पर एंटी टैंक मिसाइल दाग चुका है और विस्फोटक ड्रोन के साथ सैन्य ठिकानों पर उसने हमला बोला है israel के। इसके जवाब में इजरायली रक्षा बल जो IDF जो है उसने lebanon में hezbollah के ठिकानों को निशाना बनाया, हवाई हमले कर दिए और प्लेन्स उतार दिए और टैंक से कार्रवाई की। lebanon के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से यह भी बताया गया कि पिछले 10 महीनों में 560 से ज्यादा लोग हमलों में मारे गए। मंत्रालय के अनुसार उनमें से ज्यादातर hezbollah के लड़ाके थे, लेकिन कम से कम 133 नागरिक भी थे। जबकि israel में अधिकारियों का यह कहना है कि उनके यहां भी कम से कम 26 नागरिक और 23 सैनिक मारे गए हैं। एक जानकारी यह भी आई कि सीमा के दोनों ओर लगभग 2 लाख लोग विस्थापित हुए हैं। हालांकि लड़ाई चल रही है, लेकिन फिर भी ऑब्जर्वर की तरफ से यह कहा जा रहा है कि अभी भी दोनों तरफ से पूरी तरह से युद्ध की शुरुआत नहीं हुई है। लेकिन अभी तो जो हालात बन रहे हैं वो काबू से बाहर जाते नजर आ रहे हैं। बीते दिनों हुए अगर हमले की हम बात कर लें तो गोलान हाइट्स का याद होगा, 27 जुलाई को israel के कब्जे वाले गोलान हाइट्स में एक रॉकेट हमले में 12 बच्चों की मौत हो गई थी और इसके बाद ये आशंकाएं और बढ़ गई हैं कि और युद्ध बढ़ सकता है, क्योंकि israel ने कहा कि hezbollah ने हमला किया। hezbollah ने हालांकि इसमें शामिल होने से इनकार किया था, लेकिन इसके 3 दिन के भीतर ही 30 जुलाई को idf यानी कि इजरायली डिफेंस फोर्स ने घोषणा की कि उसने बेरूत के दक्षिणी उपनगरों में हवाई हमले में वरिष्ठ hezbollah सैन्य कमांडर फुआद शुक्र को ढेर कर दिया। इसके बाद इस्माइल हनिये की भी हत्या उसके अगले दिन ही tehran में कर दी गई, जिसमें शामिल होने से israel ने इनकार भी नहीं किया और फिर पुष्टि भी नहीं की। हालांकि अमेरिका गाजा में और बंधकों की रिहाई का समझौता करके तनाव को कम करने की कोशिशें भी कर रहा है और उम्मीद कर रहा है कि हो जाए, शांति बन जाए। israel और hamas पर वो दबाव भी बनाए हुए हैं। तो दूसरी तरफ hezbollah ने कह दिया है कि वो गाजा में लड़ाई समाप्त होने के बाद ही अपने हमलों को रोकने का काम करेगा।